हाय फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारा छोटा सा video best finance government jobs to get in 2024, right. तो देखो, लोगों से आपको पता चल गया मैं किन exams के बारे में बात करूंगा, क्या बात करूंगा, इसके लिए तो आपको वीडियो देखना है। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूं कि शायद ऐसा वैकेंसी जल्द नहीं आएगा, राइट। अगर आप एक ऐसे एज ग्रुप में फॉल करते हो जहां पे आपके पास एक दो साल ही है, तो शायद ऐसा वैकेंसी आप कभी और देख नहीं पाओगे। So this is an opportunity which you should grab in. तो शुरू करते हैं वीडियो, देखते हैं कि इस पे किस प्रकार से क्या है। So very good morning and welcome to ixambee। देखो, सबसे पहले ना मैं इंपॉर्टेंट डेट की बात करूंगा। आपने शुरू में ही देख लिया कि इस वीडियो में पीएनबी, यूबीआई एंड NABARD के बारे में बात करने वाला हूँ, right, and specifically to finance job. तो देखो, पीएनबी का जो रजिस्ट्रेशन है वो आप 25 तारीख तक का कर सकते हो, मतलब अभी भी आज के, आपके पास 5 दिन है, आज का दिन मिला के। अगर मैं यूनियन बैंक की बात करूं तो सिर्फ आप 23 तारीख तक, मतलब आज से आपके पास 3 दिन है। तो ये ध्यान देने वाली बात है। If you are convinced कि पीएनबी, यूबीआई आपको भरना है तो प्लीज 3 दिन कंसीडर करो, 3 दिन में डिसीजन बनाओ और फॉर्म भर दो। मतलब डिसीजन तो आज ही बना दो और फॉर्म भर दो। अगर मैं नंबर ऑफ वैकेंसीज की बात करूं तो देखो, मैंने ऐसा क्यों कहा कि शायद ऐसा वैकेंसी नहीं आएगा। देखो, पीएनबी में 1000 क्रेडिट ऑफिसर्स की रिक्वायरमेंट है। आप सोचो, मतलब it's not a generalist officer, it's a credit officer. Generalist officer होता है तो समझ में आता है, ठीक है, वो मल्टीपल जगह पे काम करवाने वाली है बैंक। लेकिन पीएनबी देश का बहुत बड़ा पब्लिक सेक्टर बैंक है आफ्टर एसबीआई, तो वो अगर 1000 क्रेडिट ऑफिसर ले रहा है तो इसका मतलब वो बहुत ही फियर्स मोड पे है एक्सपेंशन के, राइट। तो ये एक्सपेंशन में आपको अगर एक government job चाहिए, वो भी आपके domain that is financial sector में, तो इससे बेटर अपॉर्चुनिटी हो ही नहीं सकता, करेक्ट। लेकिन ये तो हो गई ओपन अपॉर्चुनिटी की बात, इससे बेटर अपॉर्चुनिटी भी एक है, वो मैं आगे वाले स्लाइड्स में बताऊंगा। तो देखो, यूनियन बैंक में भी जो 23 तारीख तक आप फॉर्म भर सकते हो, इसमें Forex की नोटिफिकेशन है, असिस्टेंट मैनेजर, दोनों ही स्केल 1 जॉब है। पीएनबी में क्रेडिट का है, इसमें Forex का है, राइट। इसमें टोटल 73 वैकेंसीज हैं, तो 1073 वैकेंसीज फॉर mba finance, आप ऐसा मान के चलो। अब देखो, ये बात हो गई mba finance की, मतलब आपको mba finance होना जरूरी है तभी आप अप्लाई कर सकते हो, करेक्ट, that's so simple. अब प्रॉब्लम ये है कि आपको फाइनेंशियल सेक्टर पे काम करना है, आप एक बीबीए हो, बीएमएस हो, लेकिन आपके पास एमबीए की फाइनेंस डिग्री नहीं है, तो आपके लिए क्या है? तो आपके लिए इससे बेटर अपॉर्चुनिटी, ठीक है, बेटर मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि देखो PNB and Union Bank is a commercial bank, लेकिन बेटर अपॉर्चुनिटी ऑब्वियसली NABARD आपको देगा, because NABARD is an apex institution in rural development, ठीक है। मतलब आपको बहुत ही पब्लिक डीलिंग नहीं है इसमें, आप एक स्पेशलाइज्ड जॉब में हो, आप एक स्पेशलिस्ट की काम कर रहे हो, that is एक सुपरवाइजर बॉडी में आप काम कर रहे हो, करेक्ट, that is NABARD. तो इसमें आपके पास देखो BBA finance, BBA banking, BMS, यहाँ पे आपकी एलिजिबिलिटी बन जाती है। हाँ, अगर आपके पास मास्टर्स है, एमबीए फाइनेंस है, तो बिल्कुल आप अप्लाई तो कर ही सकते हो। एमबीए फाइनेंस है तो सारी जगह पे कर सकते हो, लेकिन अगर आपके पास एमबीए फाइनेंस नहीं है एंड आपको लग रहा है कि ये जो पीएनबी का इतना बड़ा अपॉर्चुनिटी है, सिर्फ आपके पास एमबीए फाइनेंस नहीं है इस वजह से चला जा रहा है, तो डू नॉट वरी, नाबार्ड का नोटिफिकेशन आ रहा है, करेक्ट। नाबार्ड आपको पता है हर साल रिक्रूट करता है, there is no doubt in it, इस साल भी करेगा। तो नाबार्ड में जो फाइनेंस की वैकेंसी पिछले साल तीन आई थी, yes vacancy number of vacancies कम रहती है, लेकिन देखो इस साल हर एग्जाम की वैकेंसी, अभी देखो मतलब थोड़ा सा ऑफलाइन बात करूंगा मैं, रेलवे भी कैलेंडर लेके आया, अपने इतिहास में रेलवे पहली बार कैलेंडर लेके आया है, ऐसा इलेक्शन के लिए हो रहा है। तो देखो अगर इलेक्शन में स्टूडेंट कम्युनिटी को कोई फायदा है तो इन चीज़ों का फायदा है। तो आपको ये जो पिछले बार तीन आया था, क्या पता इस बार तीस हो जाए, मतलब I am not making a statement कि तीस आएगा, लेकिन वैकेंसीज तो निश्चित तौर पे बढ़ेगा, ये आपको ध्यान देने वाली बात है। हर एक सेक्टर पे रिक्रूटमेंट हो रहा है। अभी देखो उत्तर प्रदेश में कांस्टेबल का एग्जाम चल रहा है, हर हर एक सेक्टर पे एग्जाम हो रहा है, तो जाहिर सी बात है सारे exams होंगे, सब में वैकेंसी बढ़ के आएगा, इसीलिए मैंने कहा ऐसे वैकेंसी नहीं आएंगे। So do not get disheartened कि पीएनबी में आप एमबीए फाइनेंस नहीं है तो आप अप्लाई नहीं कर सकते हो, तो आप NABARD Finance की तैयारी करो, NABARD Finance में आप अप्लाई कर सकते हो, करेक्ट। इसमें बीबीए भी एप्लीकेबल है, लेकिन हाँ इसमें और भी ग्रेजुएट्स एप्लीकेबल होते हैं, जैसे bachelor of financial and investment analysis भी एप्लीकेबल होता है, ठीक है। Bachelor degree in any discipline, आपके पास बीकॉम है, आपके पास बीए इन आर्ट्स है, कुछ भी है आप कर सकते हो, लेकिन आपके पास सीएफए या आईसीएआई का जो चार्टर्ड अकाउंटेंटशिप है वो आपके पास होना चाहिए। चार्टर्ड अकाउंटेंसी, ये डेट को ध्यान मत दो, ये पिछले साल के नोटिफिकेशन को लेके, इस साल ये तो डेट चेंज हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको ध्यान देने वाली बात है। तो अगर आपके पास एमबीए फाइनेंस नहीं भी है तो भी आप फाइनेंस के फील्ड में काम कर सकते हो नाबार्ड में, करेक्ट। तो देखो यहाँ पे एक छोटा सा कैच ये है कि यहाँ पे मार्क्स का जो क्राइटेरिया है वो इस, इस प्रकार है कि मिनिमम एग्रीगेट इसमें सिक्सटी परसेंट मांगा है, तो ग्रेजुएशन में आपको साठ परसेंट होना है। अगर आप C G P A, O P I या सी पी आई जैसे टर्मिनोलॉजीज में मार्क्स मिलता है तो उसका कन्वर्जन भी नोटिफिकेशन में दिया हुआ रहता है, आप देख सकते हो, and accordingly you can start your preparation. ये मैं अभी इसीलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आपको तैयारी करना पड़ेगा, राइट। अब मैं मूव करता हूँ, है ना, एग्जाम के एलिजिबिलिटी में पीएनबी एंड यूबीआई। देखो ये मैंने शुरू में बता दिया था, ठीक है। शुरू में क्या बता दिया था कि आपके पास इसमें MBA finance, CA, IC, उसके बाद आपका सीएमए या जो सीएफए है वो होना चाहिए पीएनबी के लिए। एग्जैक्टली यूबीआई के लिए भी उसी प्रकार से ग्रेजुएट और एमबीए फाइनेंस इसमें मांगा गया है, करेक्ट। तो बढ़ेंगे आगे, देखेंगे अब एग्जाम पैटर्न। तो देखो एग्जाम पैटर्न में quant English reasoning professional knowledge, quant English reasoning professional knowledge, दोनों का ही एग्जाम पैटर्न ऑलमोस्ट सिमिलर है, थोड़ा सा नंबर ऑफ क्वेश्चंस में इधर उधर है। एंड क्या है इसमें? प्रोफेशनल नॉलेज में आपको क्रेडिट के बारे में पूछा जाएगा, यूबीआई में फॉरेक्स को तो फॉरेक्स के बारे में पूछा जाएगा, राइट। आगे भी बात करेंगे कि किस तरीके से हमने क्लास शेड्यूल किया है एंड ऑल, वो सारा चीज आगे है। अब मैं बात करूंगा NABARD grade A phase one की। देखो, आपके पास एक ग्रेजुएशन की डिग्री है तो आप पीएनबी या यूबीआई जैसे एग्जाम में एप्लीकेबल नहीं कर सकते हो। और मैंने ये बताया कि पीएनबी एंड यूबीआई तो एक कमर्शियल बैंक है, लेकिन उसके अगेंस्ट में NABARD is a supervisory body. तो इन दैट सेंस ये सुपरवाइजरी बॉडी हो है, लेकिन इसका मतलब ये है कि इसका एग्जामिनेशन थोड़ा टफ तो होगा। तो इसके फेज वन में देखो आठ सब्जेक्ट्स हैं, reasoning, English, quant and general awareness, ठीक है। आपको इसमें ईएसआई, आपको इसमें एआरडी पढ़ना पड़ेगा, right. So that's the huge difference, ठीक है, दैट्स द ह्यूज डिफरेंस। मतलब देखो कई बार क्या होता है ना, कुछ चीज नहीं होने का फायदा और कुछ चीज होने का फायदा, ये वो डिफरेंस है। आपके पास एमबीए फाइनेंस नहीं है तो आप पीएनबी जैसा इजी एग्जाम नहीं दे पा रहे हो, करेक्ट। लेकिन आपके पास ग्रेजुएशन डिग्री है तो आप पीएनबी यूबीआई से एक बेटर करियर पर्सपेक्टिव चूज कर पा रहे हो in the sense of NABARD finance. लेकिन यहाँ पे एग्जामिनेशन थोड़ा सा डिफिकल्ट लेवल पे होगा, मतलब difficult not in the sense of questions, क्योंकि क्वेश्चंस इसमें बहुत हार्ड नहीं होते हैं, एवरेज होता है, मॉडरेट होता है। लेकिन इसके लिए आपको E R D, A R D, E S I, है ना, डिसीजन मेकिंग जैसे सब्जेक्ट्स को एक्स्ट्रा पढ़ना पड़ेगा। सेम मैं इसमें फेज टू की बात करूं, ठीक है, इसमें फेज टू में कैसा है, जनरल अवेयरनेस, सॉरी इसमें फेज टू क्या है, जनरल इंग्लिश है, ऑनलाइन डिस्क्रिप्टिव, फिर स्ट्रीम स्पेसिफिक क्वेश्चन है, इसमें आपको फाइनेंस से रिलेटेड ऑब्जेक्टिव सवाल आएंगे, फाइनेंस से रिलेटेड डिस्क्रिप्टिव सवाल आएंगे, ठीक है। तो ये है फेज टू पैटर्न, कोई डिस्क्रिप्टिव नहीं होता है आपका पीएनबी एंड यूबीआई जैसे एग्जाम में, तो ये आपको ध्यान देना है। फिर नाबार्ड के स्टेज थ्री में क्या है, स्टेज थ्री में बिल्कुल इंटरव्यू है, एक साइकोमेट्रिक टेस्ट भी आजकल होता है, राइट। लेकिन अगर मैं पीएनबी की बात करूं तो सिर्फ इंटरव्यू है, अगर मैं यूबीआई की बात करूं तो उसमें जीडी है एंड इंटरव्यू है, करेक्ट, ये आपको ध्यान देना है। लेकिन यहाँ पे एक साइकोमेट्रिक टेस्ट और इंटरव्यू है। तो मोर और लेस जो स्टेज थ्री है नाबार्ड में एंड उसका जो स्टेज टू है वो कहीं ना कहीं सिमिलर साइड पे ही है। मतलब आप देखो एक जगह पे जीडी है तो एक जगह पे साइकोमेट्रिक टेस्ट है, लेकिन पीएनबी में सिर्फ इंटरव्यू है। So that turns out to be the most easiest one, ठीक है, इंटरव्यू। लेकिन ये भी हो सकता है कि इसको, उसका, उसमें जो इंटरव्यू में सवाल पूछे वो थोड़ा सा टफ साइड पे हो, सो दैट डिपेंड्स, ठीक है, वो सारे, आ, वो सारे का ऑब्जेक्टिविटी डिफरेंट हो सकता है, करेक्ट।
इसमें यूबीआई में जो फॉरेक्स ऑफिसर का एग्जाम आया है, इसका जो लाइव क्लास शेड्यूल है वो हमने इस तरीके से प्लान किया है, राइट। तो देखो, आई वोंट सजेस्ट कि आप इसका स्क्रीनशॉट लो, आपको डिस्क्रिप्शन में इसका स्टडी प्लान मिलेगा, आप उसके स्टडी प्लान को डाउनलोड करो, आपको सारा डिटेल उसमें मिल जाएगा। एग्जैक्टली वैसे ही हमने लाइव क्लास शेड्यूल क्रेडिट जो पीएनबी के लिए आया है उसमें हमने इस तरीके से प्लान किया है, राइट। तो आप दे, आप देख सकते हो। अगेन इसका भी आपको क्या मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में आपको इसका स्टडी प्लान मिलेगा, आप इसे देख सकते हो, right. Thank you and all the best. मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में। टिल देन रिमेंबर कि ऐसा वैकेंसी नहीं आएगा। फॉरेक्स में 73, क्रेडिट में 1000 वैकेंसी एंड NABARD Finance में आगे आने वाला है। So if you are preparing for any examination, अगर आपके पास mba Finance नहीं है तो आप अपना क्वेरी नीचे दिया हुआ गूगल फॉर्म में सबमिट कर सकते हो। Thank you and all the best. And always remember, we help you prepare 50% faster.